सब्सक्राइब कीजिए S K OFFICIAL TECH को और दबाइए इस बेल के आइकॉन को ताकि आप देख सके हमारे नए वीडियो सबसे पहले।
Hey guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे call recording की अनाउंसमेंट को कैसे बंद कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर किसी को call करते हैं और देखते हैं कि हमको क्या प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पर हमने कस्टमर केयर को call किया है और जैसे हम इस recording पे click करेंगे तो यहाँ पर ये आवाज़ आती है। तो मैं आपको बता देता हूँ।
एक दबाएं।
Call is now being recorded.
To continue
तो यहाँ पर ये बोलता है this call is now been recorded, और ये वाली जो आवाज़ है वो सामने वाले के पास भी चली जाती है। तो उसको ये पता चल जाता है कि हमने call recording को on किया है। तो इसे हम कैसे ठीक करेंगे? तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। यहाँ पर आपको ऊपर सर्च पे click करना है और यहाँ पर आपको लिखना होगा टी टी एस लेक्स। उसके बाद आपको इसे सर्च कर देना है। तो यहाँ पर ये जो फर्स्ट वाली ऐप आती है इसको आपको इंस्टॉल करना होगा। तो अभी हम इसे इंस्टॉल करते हैं। यहाँ पर ये इंस्टॉल हो चुका है। तो अभी हम इसे ओपन करते हैं। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको प्रेफर्ड इंजन का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको click करना होगा और यहाँ पर आपको टी टी एस लेक्स पर click करना है और यहाँ पर आपको इसे ओके कर देना है। तो ये सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको पूरा बैक आ जाना है। अब आपको फ़ोन की setting में जाना होगा। आपके पास कोई भी फ़ोन हो सकता है। अभी हमारे पास एम आई का फ़ोन है तो अभी हम इसे नीचे स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन दिखेगा। आपके फ़ोन में एडिशनल setting या मोर setting में हो सकता है। किसी फ़ोन में ऐप मैनेजर के नाम से ऑप्शन होता है तो आप देख लेना। तो अभी हम ऐप्स पे click करते हैं। उसके बाद आपको मैनेज ऐप्स पे click करना होगा और यहाँ पर आपको राइट साइड में तीन डॉट पे click करना होगा। तो यहाँ पर आपको शो ऑल ऐप्स का ऑप्शन दिख जाएगा। किसी किसी फ़ोन में यहाँ पर शो सिस्टम के नाम से भी आता है तो आप देख लेना। तो अभी हम इस पर click करते हैं तो यहाँ पर हमारे सारे सिस्टम के ऐप भी दिख जाएंगे। तो यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन दिख रहा है तो इस पर आपको click करना होगा और यहाँ पर आपको लिखना है फ़ोन। अगर आपके फ़ोन में सर्च का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप इसे नीचे स्क्रॉल करके फ़ोन को देख सकते हैं। उसके बाद आपको फ़ोन पे click करना होगा। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर डाटा का ऑप्शन दिखेगा तो इस पर आपको click करना है और यहाँ पर आपको क्लियर ऑल डेटा पे click करना है और इसे ओके कर देना है। तो इसका डाटा क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आपको पूरा बैक आ जाना है। तो अब आपको अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ कर लेना है। तो अभी हम इसे स्विच ऑफ करके फिर से on करते हैं। तो अभी हमारा फ़ोन फिर से स्टार्ट हो चुका है। तो अभी हम इसे call करके देखते हैं कि हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है कि नहीं। तो यहाँ पर हमने कस्टमर केयर को call किया है
Hindi में जानकारी के लिए एक दबाएं।
और अभी हम फिर से recording पे ओके करते हैं।
To continue in English.
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वो जो आवाज़ थी वो यहाँ से हट चुकी है और अभी यहाँ पर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हो रहा है, डायरेक्टली call recording on हो रही है। और अगर आपके फ़ोन में ऐसा हो रहा है कि आप किसी को भी कॉल करते हैं तो ये जो recording का ऑप्शन है ये गायब हो गया है, तो उसका भी सॉल्यूशन मैं आपको बता देता हूँ। आपको सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करना होगा और यहाँ पर आपको ऊपर सर्च पे click करना है और यहाँ पर आपको लिखना होगा फ़ोन। उसके बाद आपको नीचे सर्च पे click करना है। तो यहाँ पर आपको जो फ़ोन दिख रहा है इस पर आपको click करना होगा और यहाँ पर ये अपडेट का ऑप्शन आ रहा है तो इसको आपको अपडेट कर लेना है। तो ये अपडेट होने के बाद आपको फिर से मोबाइल को एक बार बंद chalu कर लेना है, तो आपका वो recording का ऑप्शन आ जाएगा। और अगर फिर भी आपका recording का ऑप्शन नहीं आता है तो फिर आपने जो ऐप इंस्टॉल की थी उस ऐप को आपको अनइंस्टॉल करना होगा। तो यहाँ पर ये जो टी टी एस लेक्स है इसको आपको अनइंस्टॉल कर देना है, तो आपका recording का ऑप्शन हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही।